नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से हमारे YouTube channel में। दोस्तों, बहुत से लोगों के द्वारा यह पूछा जाता है कि उपासना शब्द का अर्थ या मतलब क्या होता है। तो आज हम इस वीडियो में उपासना शब्द के अर्थ या मतलब के बारे में बात करेंगे। हम जानेंगे कि उपासना किसे कहते हैं या उपासना शब्द का अर्थ या मतलब क्या होता है। तो वीडियो को पूरा जरूर देखें और वीडियो अच्छा लगे तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि उपासना शब्द का अर्थ या मतलब क्या होता है। तो दोस्तों, उपासना शब्द का अर्थ होता है कि अपने इष्ट देवता को याद करने के लिए उनके समीप बैठना और उनकी भक्ति में खो जाना, या इसे इस तरह से भी कह सकते हैं कि परमात्मा की प्राप्ति के लिए उनके ध्यान में मगन हो जाना, इसे ही उपासना कहा जाता है। शिव पुराण के अनुसार उपासना उसे कहते हैं जिसके कारण से मनुष्य शिव को पाने के लिए अपनी बुद्धि को तेज बनाकर और अपने अंतःमन को शून्य कर कर उनके समीप पहुंचना उपासना कहलाता है। उपासना एक ऐसी क्रिया होती है जिसके कारण से मनुष्य अपने आराध्य देव को याद करता रहे और नियमित समय पर उनके पास रहकर उनके ध्यान में मगन होता रहे और इसे ही उपासना कहा जाता है। अगर कोई व्यक्ति अपने भगवान की आराधना करता है तो उसे उपासना कहा जाता है। वैसे दोस्तों, उपासना शब्द के अर्थ या मतलब को कुछ इस तरह से भी समझाया जा सकता है। इष्ट देवता को याद करने के लिए उनके समीप बैठना और उनकी भक्ति में खो जाना, जो आराधना करता है उसे उपासना कहा जाता है। अपने नियमित समय में भक्ति करना उसे भी उपासना कहा जाता है। चिंतन करने को भी उपासना कहा जाता है। जो पूजन करता है उसे भी उपासना करना कहा जाता है। तो इस तरह से दोस्तों उपासना शब्द का अर्थ होता है। इसके अलावा दोस्तों उपासना शब्द के वाक्य में प्रयोग भी कर लेती है, जो कुछ इस तरह से हैं। नंबर वन, रामू तो दिन रात न जाने किसकी उपासना में लगा रहता है। नंबर टू, जब से महेश ने विष्णु की उपासना करनी शुरू की है तब से उसका जीवन अच्छा बन गया है। नंबर थ्री, प्रताप कुमार अपने माता-पिता की दिन रात सेवा करता है, यह क्या किसी उपासना से कम थोड़ी है। तो इस तरह से दोस्तों उपासना शब्द का अर्थ होता है और उपासना शब्द का वाक्य में प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही वीडियो समय-समय पर प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को भी दबा दें। अंत में कमेंट में बताएं कि आप किस शब्द के अर्थ के बारे में जानना चाहते हैं, हम उस पर एक अलग से और अच्छा सा वीडियो बनाएंगे।